एक सवाल छोड़के गए थे मैं और राहत साब आप सबके लिए और डॉक्साब के लिए भी कि जिनाब पहले जिस तरह नवाज शरीफ साब कहते थे कि मैं डिक्टेशन नहीं लूँगा किसी से भी नहीं लूँगा क्या अब डिक्टेशन ली जाएगी या अभी भी वही स्टांस है उनका कि मुझे नहीं चाहिए डिक्टेशन या इस दफ़ा डिक्टेशन कहीं और रहेगी क्या कहेंगे डॉक्साब आप इस सवाल का जवाब जैसा हमें उनकों जानता हूँ वो एक बड़े रेजिलियंट और जुरुतमन इंसान है जो बात इन्होंने की है रहात साब ने नाइटी नाइन में भी उनने कहा था पर जलावतन हुए थे उसके बाद दुबारा सतरह में भी उनको सजा हुई फिर वो लंडन चले गए और अब आप ये देखिए कि ये शक्स को हम हमेशा के लिए पाकिस्तान की सियासत से फारिख कर चुके थे और उनको फारिख करने के लिए पांच बड़े जिन मौझूद थे जिन में एक जनरल साब थे एक जैज साब थे और बहुत से लोग थे उसके बावजूद सिंगल आदमी लंडन में बैटकर उसने सारा प्लैन उल्टाया और इस मुल्क में वापस आया और आकर भामी ताकस से इस तरह भी आया बहुत बड़े जम्य गफीर में मैं तो यह कह रहा हूं सियासित की बात कर रहा हूं कि सियासी तरीके से जम्य गफीर की मैंने बात नहीं की अभी तो मैंने उस प्लैनिंग की बात की है जिसके तहर उन्ने लंडन में बैटकर की वह सिंगल हैंड़ लिए अपने मुखालफो तो भी बात कर रहे थे, वो यकीनां इनकी खाहिश तो हो सकती है, लेकिन नवाज शरीफ जब वापस आया तो किसी और को बनाने के लिए नहीं आया, अच्छा वो ही बनेंगे प्राइमिस्टर बनेंगे, दूसरी बात, देखें, मेरी बात सुरें, आपने सवाल पूचा है, उसका मैंने जवाब दिया आपको कि नवाज शरीफ इन सारे मुखालफत के बावजूद उनको लटाकर अपनी हिकमते अम्ली से कामयाब होकर यहां आए, और अब उसका टार्गेट प्राइमिस्टर बनना है, और अगला प्राइमिस्टर नवाज शरीफ ही होगा, यह बात याद रखें, लेकि डाक साब ज़रा इस पर यह भी ले ले ले, अगला जो एक्तदार हम देख रहे हैं, उसके अंदर तो उस तरह के इक्तियरात हमें नजर ही नहीं आ रहे हैं, नहीं आ रहे हैं, चुछ उसकी बज़ाब देखें, यह मिया साब इस पर कॉंप्रॉमाइज आगास करेंगे, पहली बात तो यह जो रिवायत इमरान साब, खान साब की हकूमत में, या उसके बाद डेड़ साब की हकूमत में, या केर टेकर में रही है, आप बहुत पीशे चले गए हैं, तो वहीं से वो आगास करेंगे, मेरा अपना ख्याल यह है, कि नवाज शरीफ क यह बारियर तोड़ना होगा, और उसके पास यह सलाहियत मौजूद है, कि वो पुलिटिकली और एकनॉमिकली इन बारियर को तोड़कर आगे बढ़ सकता है, क्योंकि उनके पास, पाकिसान को स्टेबल कर सकते हैं, अगर अगर अगली हकूमत पांच साल के लिए नहीं होग देखें, अगर यह बात ना होती, तो नवाज शरीफ वापस ना आते, इनको सिजा दे दी गई थी, इनको फारे कर दिया गया था, इनको दफन कर दिया गया था, वो जिन्दा ओकर वापस आयें, और मैदान में